Hey guys, welcome to my study channel Target Point General English class में आपका स्वागत है। ठीक है, आज का टॉपिक है, हम लोग Noun पढ़ चुके हैं। ठीक है, Noun के बाद parts of speech के दूसरा फॉर्म यानी तीसरा पार्ट पढ़ेंगे, जिसका नाम है Pronoun. प्रोनाउंस क्या पढ़ेंगे? प्रोनाउंस। अब ये प्रोनाउंस क्या होते हैं? प्रोनाउंस का हिंदी होता है सर्वनाम। क्या होता है? <clears throat> सर्वनाम। तो a pronoun, a pronoun is a word used instead of a noun. अब ध्यान दीजिए, या इसको इस तरह से भी कह सकते हैं कि a pronoun stand stands for a noun. अब ध्यान दीजिए, Pronoun वो शब्द है जो किसी Noun के बदले में प्रयुक्त होता है। A pronoun stand for a noun, मतलब कि Noun की जगह पर, Noun की जगह पर जो खड़ा हो जाता है उसको क्या बोलते हैं? Pronoun कहते हैं। इसका हिंदी में भी डेफिनेशन लिख देते हैं कि Pronoun वह शब्द है, वह शब्द है जो, सॉरी, जो किसी Noun के बदले में प्रयुक्त होता है। Pronoun वह शब्द है जो किसी Noun के बदले में प्रयुक्त होता है। अब ध्यान दीजिए, किसी Noun के बदले में कैसे, फॉर एग्जाम्पल से समझते हैं। एग्जाम्पल पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा, फोकस कीजिएगा तो बाबू समझ में आ जाएगा। ठीक है, जैसे लिख दिए कि Ram is a student, Ram एक छात्र है, हमने लिखा। अब राम के बारे में आगे लिखना होगा। अगर राम के बारे में इसके आगे लिखना है कि राम छः क्लास में पढ़ता है, तो क्या लिखेंगे? He reads in class six. अब ध्यान दीजिए, अब यहाँ पर राम लिखे कि Ram is a student, Ram एक छात्र है। अब इस राम के बाद यहाँ पर भी तो हम राम लिख सकते थे, यहाँ पर भी राम हम लिख सकते हैं, जैसे कि राम is a student.
Ram reads in class 6। अब ध्यान दीजिए, यहाँ पर ध्यान दीजिए और यहाँ पर ध्यान दीजिए, ठीक है। यहाँ पर राम दो जगह आया है और यहाँ पर राम सिर्फ एक जगह आया है, और यहाँ पर राम के बदले क्या आया है, ही आया है। तो अब देखना है कि इसको पढ़ के समझते हैं कि किस टाइप का भाव जो अच्छा लगेगा उसी को रखा जाएगा। जैसे Ram is a student, Ram एक छात्र है, he reads in class 6, वह 6 क्लास में पढ़ता है, 6 क्लास में पढ़ाई करता है। अब ध्यान दीजिए, अब इसको दूसरे नंबर वाले को पढ़ें। Ram is a student, Ram एक छात्र है, Ram reads in class 6, Ram 6 class में पढ़ता है। तो यहाँ पर राम दो बार अच्छा नहीं लग रहा है, क्योंकि एक ही पर्सन के बारे में, एक ही आदमी के बारे में बार बार उसका नाम लेकर बोला जाए तो अच्छा नहीं लगेगा, इसलिए उसके बारे में बोला जाए तो राम के बदले यहाँ पर क्या हम लगाए हैं, ही लगाए हैं। यानी बोल रहे हैं ना कि Noun वह शब्द है जो किसी Noun के, Pronoun वह शब्द है जो किसी Noun के बदले में प्रयुक्त हो। यानी राम Noun है ना, तो इस Noun के बदले में जो प्रयुक्त होगा यानी ही जो है ये क्या हो जाएगा, Pronoun हो जाएगा। क्या हो जाएगा, Pronoun हो जाएगा। जैसे फिर एक और एग्जांपल देखते हैं, जैसे Sita is a dancer, she is very beautiful. अब ध्यान दीजिए, सीता एक डांसर है, मतलब कि Sita is a dancer, she is very beautiful, वह बहुत सुंदर है। तो अब ध्यान दीजिए, सीता की जगह पर सीता है तो सीता इज ए डांसर एक हो गया। तो फिर यहाँ पर हम अगर सीता लिखेंगे, सीता फिर हम लिखेंगे तो क्या ये अच्छा करेगा, सूट कर रहा है इस सेंटेंस में? नहीं। तो इस सीता, एक बार सीता आ गया तो इसी सीता के बारे में फिर बोला जाए तो यहाँ पर सीता नाम रखना जरूरी नहीं है। इसके बदले में जो शब्द लगाएँगे यानी सी लगाएँगे तो ये सी क्या हो जाएगा, हमारा किस चीज़ का काम करने लगेगा, Pronoun का काम करने लगेगा। समझ में आया क्या करने लगेगा? फिर से सीता की जगह पर जो भी, सीता के बदले जो भी शब्द आएँगे तो उस शब्द को क्या कहा जाएगा, Pronoun कहा जाएगा। समझ में आया? अब इनके कितने भेद होते हैं, तो काइंड्स ऑफ Pronoun, Kinds of pronoun. अब Noun के प्रकार कितने होते हैं? तो Noun के प्रकार कितने होते हैं? तो Noun के प्रकार दस होते हैं। There are ten types of pronoun. Pronoun के कितने प्रकार होते हैं? दस प्रकार होते हैं। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। पहला है पर्सनल Pronoun, जिसको व्यक्तिवाचक सर्वनाम बोलते हैं। ठीक है, और दूसरा है आपका पोसेसिव, पोसेसिव Pronoun. कौन सा Noun? पोसेसिव Pronoun, जिसका हिंदी होता है अधिकारवाचक Pronoun. और तीसरा है रिफ्लेक्सिव Pronoun, इसको बोलेंगे निजवाचक सर्वनाम। चौथा है इम्फैटिक, क्या है? इम्फैटिक Pronoun, इसको बोलेंगे बलदायक सर्वनाम। और पांचवा है डेमोन्स्ट्रेटिव Pronoun, इसको बोलेंगे संकेतवाचक सर्वनाम। और छठा है इंडेफिनिट, इंडेफिनिट Pronoun, इसको बोलेंगे अनिश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक सर्वनाम। और सातवां है डिस्ट्रीब्यूटिव, डिस्ट्रीब्यूटिव Pronoun, इसको बोलेंगे व्यष्टिवाचक सर्वनाम। और आठवां है रेसिप्रोकल Pronoun, परस्पर बोधक सर्वनाम।
परस्पर बोधक सर्वनाम। नौवा है आपका नाइन नंबर रिलेटिव Pronoun, इसको बोलेंगे संबंध वाचक सर्वनाम। और दसवां है इंटेरोगेटिव Pronoun, इसको बोलेंगे प्रश्नवाचक सर्वनाम। समझ में आया? अब दसों एक बार फिर से समझ लेते हैं। पर्सनल Pronoun व्यक्तिवाचक सर्वनाम, पोसेसिव Pronoun अधिकारवाचक सर्वनाम, रिफ्लेक्सिव Pronoun निजवाचक सर्वनाम, एम्फेटिक Pronoun बलदायक सर्वनाम, डेमोन्स्ट्रेटिव Pronoun संकेतवाचक सर्वनाम, इनडेफिनिट Pronoun अनिश्चयवाचक सर्वनाम, डिस्ट्रीब्यूटिव Pronoun व्यष्टिवाचक सर्वनाम, रेसिप्रोकल Pronoun परस्पर बोधक सर्वनाम, रिलेटिव Pronoun संबंधवाचक सर्वनाम, इंट्रोगेटिव Pronoun प्रश्नवाचक सर्वनाम। समझ में आया? तो Pronoun क्या होता है? तो Pronoun जो Noun के बदले में आता है उसे Pronoun कहते हैं। और Pronoun के कितने भेद होते हैं? Pronoun के कितने भेद होते हैं? तो दस टाइप होते हैं, दस प्रकार होते हैं, दस भेद होते हैं। कौन कौन से आपके सामने हमने बता दिया। अब इसको बारी बारी से लगातार पढ़ेंगे कि कौन सा क्या है, किसके बारे में क्या बोला जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले पढ़ेंगे हम लोग पर्सनल Pronoun, लेकिन आज नहीं, फिर नेक्स्ट क्लास में आप लोग के साथ मिलते हैं पर्सनल Pronoun और पोसेसिव Pronoun के साथ। फिर अगले बार मिलेंगे रिफ्लेक्सिव और एम्फेटिक Pronoun के साथ, यानी दो दो के कंपैरिजन के साथ, मतलब कि कॉमन के साथ आएंगे हम आपके सामने। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कीजिए और प्लीज़ यार मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है, और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। इसके बाद क्या कहना है, और कमेंट में जो चीज़ ना समझ में आए और कुछ अगर, अ, आगे भी समझना है कि मतलब कि ये टॉपिक पढ़ा दीजिए, वो टॉपिक बता दीजिए, तो उसके लिए प्लीज़ आप लोग कमेंट में ज़रूर लिखें, ठीक है। Thank you watching for this video.